hlo students, कैसे हैं आप सब? आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल NOTEBOOK में स्वागत है। तो आज मैं आपको करवाऊंगी daily life sentences related to quarrel. Now शुरू करते हैं। फर्स्ट इज़, उसने मेरी नाक में दम कर रखा है। Means he has got on my nerves. Next is, जो हो सो हो। मीन्स इसको हम कह सकते हैं जो हुआ सो हुआ। इसी को हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Come what may. Next is, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? What wrong have I done to you. क्या आपके होश ठिकाने हैं? Are you in your senses? Fifth is, मेरी आंखों से दूर हो जाओ। Get out of my sight. Next, भाड़ में जाओ। Means go to hell. Seventh is, अब किसी न किसी तरह बात को निपटाओ। Now settle the matter somehow. बात को अधिक ना बढ़ाओ। Means now put an end to controversy. या फिर हम कह सकते हैं don't stretch the matter further. I hope आप सभी को ये डेली लाइफ सेंटेंसेस अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स।